डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, पारंपरिक नववर्ष की शुरुआत। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने chaitra sukladi, ugadi, gudi padwa, cheti chand, navreh और sajibu cheiraoba की पूर्व संध्या पर लोगों को शुभकामनाएं दी हैं। बता दें कि ये त्यौहार वसंत ऋतु और भारतीय नववर्ष के स्वागत के अवसर हैं। देश के विभिन्न हिस्सों में मनाए जाने वाले ये त्यौहार शांति, सद्भाव और सहिष्णुता का संदेश फैलाते हैं। chaitra sukladi यह vikram samvat के नए साल की शुरुआत का प्रतीक है, जिसे वैदिक हिंदू कैलेंडर भी कहा जाता है। vikram samvat उस दिन पर आधारित है जब सम्राट विक्रमादित्य ने शकों को हराया, उज्जैन पर आक्रमण किया और एक नए युग का आह्वान किया। यह चैत्र यानी हिंदू कैलेंडर का पहला महीना में चंद्रमा के बढ़ते चरण के दौरान पहला दिन है। gudi padwa और ugadi ये त्यौहार कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र सहित दक्कन क्षेत्र के लोगों द्वारा मनाए जाते हैं। दोनों त्योहारों में आम प्रथा भोजन का उत्सव है, जो मीठे और कड़वे मिश्रण से तैयार किया जाता है। गुड़, मीठा और नीम कड़वा का एक प्रसिद्ध मिश्रण परोसा जाता है, जिसे दक्षिण में बेवू बेला कहा जाता है, जो दर्शाता है कि जीवन सुख और दुख दोनों लाता है। cheti chand sindhi नए साल को cheti chand के रूप में मनाते हैं। sindhi भाषा में चैत्र माह को चेत कहा जाता है। यह दिन सिंधियों के संरक्षक संत उडेरोलाल या झूलेलाल की जयंती के रूप में मनाया जाता है। navreh यह चंद्र नववर्ष है जो कश्मीर में मनाया जाता है। यह संस्कृत शब्द नववर्ष है जिससे नवरेह शब्द बना है। यह चैत्र नवरात्रि के पहले दिन पड़ता है। इस दिन कश्मीरी पंडित चावल के कटोरे को देखते हैं, जिसे धन और उर्वरता का प्रतीक माना जाता है। sajibu cheiraoba यह मेइतीस यानी मणिपुर में एक जातीय समूह का महान अनुष्ठान त्यौहार है, जो मणिपुर चंद्रमा शाजीबू के पहले दिन मनाया जाता है। यह हर साल अप्रैल के महीने में आता है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। sajibu cheiraoba उत्सव कहाँ मनाया जाता है? एक केरल, दो मणिपुर, तीन तमिलनाडु, चार पंजाब। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।